Hello guys, welcome to autoreviews and आप सब लोगों को आज एक बार फिर से स्वागत करता हूँ हमारे एक और एक नए वीडियो पर। दोस्तों आज हमारे पास है 2023 TVS Raider 125 जो E20 वाला वर्जन है, वही मोटरसाइकिल आज हमारे पास है। तो आज हम लोग इस मोटरसाइकिल का एक फुल रिव्यू आपको देने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो बिना समय बर्बाद किए। मेरा नाम अरुण हलदर और आप देख रहे हैं autoreviews का YouTube channel. Let's go. So guys, here is a motorcycle, this is a TVS Raider 125 E20। तो सबसे पहले फ्रंट प्रोफाइल की तरफ अगर आप लोग देखेंगे तो यहाँ पे आपको LED headlamp और डे टाइम रनिंग लाइट्स का एक पूरा सेटअप यहाँ पे देखने को मिलता है, आप लोग देख सकते हो। बाकी अगर आप लोग हेडलैम्प्स के थ्रो की बात करेंगे तो इसका हेडलैम्प काफ़ी ज़्यादा ब्राइट है एंड जब आप लोग इस मोटरसाइकिल को रात में चलाएंगे तो आपको एक काफ़ी अच्छा विजिबिलिटी ऑफर करेगा ये हेडलैम्प फॉर श्योर। उसके बाद हेडलैम्प्स के थोड़ा सा साइड पर आपको यहाँ पर ज़्यादा कुछ देखने को नहीं मिलता। थोड़ा सा ऊपर अगर आप लोग इंडिकेटर्स की बात करेंगे तो इंडिकेटर्स आपको हैलोजन इंडिकेटर्स यहाँ पे दिया गया है। बाकी इंडिकेटर्स की क्वालिटी की बात करेंगे तो काफ़ी ज़्यादा सॉलिड इंडिकेटर्स इसमें ऑफर किया गया है। यहाँ पे आपको टीवीएस का एक बैजिंग देखने को मिलता है, आप लोग देख सकते हो। बाकी यहाँ पे आपको नंबर प्लेट का सेक्शन, यहाँ पे आपको रेडर का एक आर जैसा आर डिज़ाइन मिलता है, <laughs> लेकिन ये आर मुझे थोड़ा सा सिमिलर लगा एक मोटरसाइकिल से। बाकी आपको भी पता है कि वो मोटरसाइकिल क्या है, तो उसको साइड पर रखते हैं। एंड थोड़ा सा अगर आप लोग नीचे की तरफ देखेंगे तो यहाँ पे आपको मडगार्ड देखने को मिलता है। मडगार्ड डुअल टोन कलर में यहाँ पे दिया गया है, मतलब पीछे वाला फाइबर है ब्लैक कलर में एंड यहाँ पे आपको थोड़ा सा ग्लॉस फिनिश में रेड कलर में इसका मडगार्ड का सामने वाला एरिया देखने को मिलता है। उसके बाद suspension की बात करेंगे तो टेलीस्कोपिक का suspension इसमें इस्तेमाल किया गया है। टायर्स की तरफ देखेंगे तो टी वी एस रेमोरा का टायर इसमें इस्तेमाल किया गया। टायर साइज़ की बात करेंगे तो eighty by hundred seventeen inch का tubeless tyre with five spoke alloy wheel यहाँ पे देखने को मिल जाता है। बाकी अगर आप लोग फ्रंट ब्रेकिंग की बात करते हो तो फ्रंट पे इसको 240 mm का पेटल डिस्क देखने को मिलता है। पेटल डिस्क का क्या एडवांटेज है, मैंने आपको मैं हर एक वीडियो में आपको बताता हूँ कि पेटल डिस्क होने की वजह से मोटरसाइकिल जब आप लोग ब्रेकिंग करते हो तो आपके मोटरसाइकिल का हेड डिस्ट्रीब्यूशन काफ़ी ज़्यादा कम होता है कम होता है। उसके बाद अगर आप लोग इस मोटरसाइकिल के साइड प्रोफाइल की तरफ देखेंगे तो साइड से भी इस मोटरसाइकिल को एक काफ़ी ज़्यादा स्टाइलिश एंड एक कूल सा डिज़ाइन यहाँ पे देखने को मिलता है। बाकी ये मोटरसाइकिल जिन जिन कलर में अवेलेबल है वो सारे कलर आप लोग देख सकते हो मेरे स्क्रीन के ऊपर। एंड उसके बाद अगर आप लोग डायमेंशंस की बात करेंगे तो डायमेंशंस भी आप लोग देख सकते हो मेरे स्क्रीन के ऊपर। साइड प्रोफाइल पे दूसरे एलिमेंट्स की बात करेंगे तो यहाँ पे आपको टीवीएस लोगो का एक बैजिंग क्रोम डिज़ाइन में देखने को मिल जाता है। बाकी फ्यूल टैंक की तरफ देखेंगे तो फ्यूल टैंक का डिज़ाइन भी थोड़ा सा स्टाइलिश डिज़ाइन में इसका फ्यूल टैंक देखने को मिलता है। टेन लीटर्स का फ्यूल टैंक यहाँ पे दिया गया है, आप लोग देख सकते हो। एंड उसके बाद अगर आप लोग सीट्स की तरफ देखेंगे तो सीट्स आपको स्प्लिट सीट यहाँ पे दिया गया है, ब्लैक कलर में इसका सीट मिलता है। सीटिंग कंफर्ट की बात करेंगे, सीटिंग कंफर्ट काफ़ी ज़्यादा अच्छा दिया गया है यहाँ पे। एंड उसके बाद अगर आप लोग चाहे आप राइडर या पिलियन बात कर लो, आपको लॉन्ग ट्रिप्स पे आसानी से थकावट नहीं आएगी। सीट्स के थोड़ा सा नीचे देखेंगे तो यहाँ पर आपको ग्रैब रेल देखने को मिलता है। उसके बाद थोड़ा सा नीचे जैसे आप लोग यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पर आपको रेडर की बैजिंग देखने को मिलता है। एंड उसके बाद जैसे ही आप लोग इंजन की तरफ देखते हो तो यहाँ पे आपको same 124.8 cc single cylinder air cooled BS6 का फेज़ टू या फिर OBD-2 का इंजन यहाँ पे देखने को मिलता है। पावर एंड टॉर्क की बात करेंगे तो यहाँ पे आपको 11.3 PS का पावर देखने को मिलता है एंड 11.2 bhp torque. उसके बाद अगर आप लोग दूसरे एलिमेंट्स की बात करेंगे तो उसके पहले गियर बॉक्स की बात करेंगे तो 5 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन का गियर बॉक्स यहाँ पे देखने को मिलता है। एंड दूसरे एलिमेंट्स की बात करेंगे तो यहाँ पे आपको फुट पेक्स देखने को मिलता है। फुट पेग का डिज़ाइन आपको यहाँ पे रबर डिज़ाइन में फुट पेक्स मिलता है। ये आपका रियर ब्रेक एंड यह आपका pillion foot brake. Pillion foot brake की बात करेंगे तो पिलियन फुट पेक्स आपको एल्यूमिनियम डिज़ाइन में देखने को मिलेगा। बाकी अगर आप लोग थोड़ा सा रियर प्रोफाइल की तरफ, मतलब इस मोटरसाइकिल का रियर प्रोफाइल देखते हो तो रियर से भी इस मोटरसाइकिल को एक काफ़ी ज़्यादा स्टाइलिश एंड एक कूल सा लुक यहाँ पे देखने को मिलता है। रियर एलिमेंट्स की अगर आप लोग बात करेंगे तो यहाँ पे आपको एलईडी टेल लैम्प देखने को मिलता है। फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे आप लोग देख सकते हो। एंड उसके थोड़ा सा नीचे यहाँ पे आपको टीवीएस का एक बैजिंग देखने को मिलता है। उसके थोड़ा सा नीचे आपको इंडिकेटर्स देखने को मिलता है। इंडिकेटर्स की बात करेंगे तो इंडिकेटर्स यहाँ पे आपको हैलोजन इंडिकेटर्स दिया गया है। इंडिके-, ये फ्लेक्सिबल इंडिकेटर्स देखने को नहीं मिलता, यहाँ पे आपको सॉलिड इंडिकेटर्स ऑफर किया गया है। एंड उसके बाद थोड़ा सा नीचे आपको रिफ्लेक्टर्स देखने को मिल जाता है। बाकी रियर टायर की अगर आप लोग बात करेंगे तो रियर पे इसको टी वी एस रेमोरा का टायर देखने को मिल जाता है। टायर साइज़ की बात करेंगे तो यहाँ पे आपको 100 बाई 90 17 इंच का tubeless tyre with 5 spoke alloy wheel यहाँ पे देखने को मिल जाता है। बाकी अगर आप लोग रियर ब्रेकिंग की बात करते हो तो रियर पे इसको 130 थर्टी एम एम का drum brake देखने को मिलता है। और उसके साथ अगर आप लोग रियर suspension की बात करेंगे तो रियर पे इसको मोनोशॉक का suspension देखने को मिल जाता है, आप लोग देख सकते हो। उसके बाद अब हम लोग चलेंगे इस मोटरसाइकिल के कंट्रोल्स की तरफ। तो कंट्रोल्स की तरफ अगर आप लोग देखेंगे तो सबसे पहले यहाँ पे हैंडल बार्स की तरफ देखते हो तो हैंडल बार आपको स्ट्रेट एंड हैंडल बार देखने को मिलता है। एंड उसके बाद अगर आप लोग कंट्रोल्स की तरफ देखेंगे तो कंट्रोल्स यहाँ पे आपको लो बीम हाई बीम का कंट्रोल देखने को मिलता है। ये आपका पासिंग लाइट का स्विच, ये आपका टर्न इंडिकेटर्स का स्विच एंड यहाँ पे आपको हॉर्न का स्विच। हॉर्न कैसा है थोड़ा सा सुन लेते हैं। तो हॉर्न का साउंड आपको कैसा लगा हमें कमेंट्स में ज़रूर बताना। उसके साथ अगर आप लोग राइट साइड की तरफ देखेंगे तो राइट साइड में आपको ये 125 सेगमेंट पे फर्स्ट मोटरसाइकिल है जिस मोटरसाइकिल पे आपको राइडिंग मोड मिलता है। तो यहाँ पर आपको दो मोड दिया गया, इको एंड पावर मोड। तो जैसे ही आप लोग पावर मोड पे जाते हो तो आपका माइलेज थोड़ा थोड़ा सा डिक्रीज़ हो जाएगा, लेकिन आपका पावर रिस्पॉन्स काफ़ी ज़्यादा अच्छा हो जाएगा। उसी तरह अगर आप लोग इकोनॉमी मोड पे जाते हो तो यहाँ पे आपको पावर थोड़ा सा डिक्रीज़ हो जाएगा यहाँ पे, एंड माइलेज जो माइलेज है वो थोड़ा सा आपको इंक्रीज़ यहाँ पे देखने को, मतलब इंक्रीज़ हो जाएगा। एंड उसके थोड़ा सा नीचे देखेंगे तो यहाँ पे आपको सेल्फ स्टार्ट का बटन देखने को मिलता है। एंड उसके बाद यहाँ पे अगर आप लोग आ, इस मोटरसाइकिल के इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की तरफ देखेंगे तो सबसे पहले चाबी देख लेते हैं। चाबी आपको दोनों चाबी यहाँ कुछ इस तरीके का चाबी आपको देखने को मिल जाता है। तो अभी हम लोग इस मोटरसाइकिल को इग्निशन देंगे। तो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की तरफ देखेंगे तो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आपको सेम ही देखने को मिलता है जैसा आपको पहले देखने को मिलता था।
तो यहाँ पे आपको पूरा डिजिटल पार्ट में देखने को मिलेगा, डिजिटल स्पीडोमीटर है, डिजिटल टैकोमीटर है, गियर शिफ्ट इंडिकेटर यहाँ पे देखने को मिलता है। उसके बाद आपको यहाँ पे ट्रिप मीटर दिखाएगा, यहाँ पे आपको ओडोमीटर दिखाता है, यहाँ पे आपको डिजिटल फ्यूल गॉज, यहाँ पे आपको गियर शिफ्ट इंडिकेटर एंड काफ़ी ज़्यादा यूजफुल फंक्शन यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। साथ में इस मोटरसाइकिल पे आपको ब्लूटूथ का फंक्शन भी देखने को मिलता है। एंड अभी हम लोग इस मोटरसाइकिल के एग्जॉस्ट साउंड सुनेंगे और मैं आपको हर बार की तरह एक ही बात बोलना चाहूँगा कि use your headphones for better experience. So ready, three two one and go. तो यही था इसका एग्जॉस्ट साउंड, आपको सुन के कैसा लगा हमें कमेंट्स में ज़रूर बताना। एंड उसके बाद अगर आप लोग दूसरे फीचर्स की बात करेंगे तो यहाँ पे आपको इंजन पे आपको एक इंजन काउल देखने को मिलता है जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। एंड उसके बाद टैंक के ऊपर अगर आप लोग देखेंगे तो यहाँ पे आपको एक चार्जिंग यूएसबी चार्जिंग पोर्ट देखने को मिलता है जो एक काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल फंक्शन है। थोड़ा सा पीछे देखेंगे तो यहाँ पे अगर आप लोग चेन पॉकेट की तरफ देखते हो तो चेन पॉकेट यहाँ पे आपको ओपन चेन पॉकेट देखने को मिलता है, तो मतलब आपको थोड़ा सा मेंटेन करके रखना पड़ेगा। एंड साथ में यहाँ पे आपको साड़ी गार्ड भी देखने को मिल जाता है। और उसके बाद अगर आप लोग इन मोटरसाइकिल के ओवरऑल डिज़ाइन की बात है, डिज़ाइन काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। तो आज का वीडियो यहीं पर ख़त्म होता है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को जल्दी से एक लाइक कर दीजिए, बिकॉज आपका एक लाइक हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। इस वीडियो को शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ in WhatsApp, Facebook, Instagram and Twitter. Comments में हमें ज़रूर बताना कि आपको ये मोटरसाइकिल कैसा लगा और आपको इस मोटरसाइकिल के बारे में अगर आपको कुछ भी जानना हो तो वो भी हम नीचे कमेंट्स में ज़रूर बताना। हम आपके सवालों का जवाब जल्द से जल्द देने की कोशिश करेंगे। और अगर आप लोग इस चैनल पे फर्स्ट टाइम आ रहे हो और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन जरूर दबा दो हमारे सारे लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले पाने के लिए। So thank you, take care and drive से मिलते हैं कल फिर से एक नए वीडियो के साथ। I hope to see you in my next video. तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।